हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ctet exam July 2020 को लेकर, mp TET varg 3 के एग्जाम को लेकर हिंदी एवं शिक्षण शास्त्र के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट 1000 क्वेश्चन। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो एग्जाम से पहले वीडियो जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, very very most important question, exam में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली भारतीय कक्षाओं में शिक्षण के लिए अति आवश्यक है, क्या करेक्ट आंसर होगा? आप लोग कमेंट करें, आपके पास ऑप्शन है चार। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ए होगा, नोट कर लें, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। परस्पर बातचीत के लिए अनेक अवसरों का निर्माण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number second, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है। भाषा के आधारभूत कौशल कौन से हैं, जल्दी से कमेंट करें। हमेशा अर्जित किए जा सकते हैं, सर्वथा पृथक हैं, अंतः संबंधित होते हैं, क्रमबद्ध रूप से चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर होगा बच्चों यहाँ पर सी आपका, अंतः संबंधित होते हैं भाषा के आधारभूत कौशल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, इसलिए कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, स्वाभाविक अभिव्यक्ति, कल्पनाशीलता, कौशल और सोच को विकसित करना भाषा शिक्षण का एकमात्र उद्देश्य है। भाषा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। भाषा शिक्षण को किसी प्रकार की दिशा नहीं देता। क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर थर्ड का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सी, भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर फोर है, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। भाषा कौशलों के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? अगर आंसर जानते हैं तो आप जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फोर है, very very most important. Question number four का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, नोट कर लें। क्वेश्चन को समझे, भाषा कौशल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी कौन सा कथन गलत है। भाषा के कौशल परस्पर अंतः संबंधी है, बिल्कुल परस्पर अंतः संबंधी नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव, ग्रहात्मक कौशलों में शामिल है। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फाइव का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सी होगा, सुनना और पढ़ना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। सुनना कौशल के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है? अच्छा क्वेश्चन है, आपके पास ऑप्शन है चार, सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। ठीक है, पहले तो सिक्स का करेक्ट आंसर होगा आपका ए। ठीक है, कौन सा उचित नहीं है? सुनना कौशल सबसे महत्वपूर्ण, सबसे कम महत्वपूर्ण है, उचित नहीं है, यानी सुनना कौशल सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, कम तो हो ही नहीं सकता। अगर कम ही होगा तो बालक में कौशल का विकास कैसे होगा, इसलिए एक एक ऑप्शन गलत होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का question number seven, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, इसलिए कमेंट करें बच्चों सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा श्रवण कौशल शिक्षण का उद्देश्य है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर क्या होगा सभी स्टूडेंट कमेंट करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा श्रवण कौशल शिक्षण के लिए शिक्षण का उद्देश्य है? क्वेश्चन नंबर सेवन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए होगा, श्रुत सामग्री के विषय के महत्वपूर्ण मर्म स्पर्शी विचारों, भावों, तथ्यों का चयन करने की क्षमता प्रदान करना। क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का question number eight, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। यदि छात्र की इंद्रियों में दोष है तो वह ना भाषा सीखता है, ना भावों, ना मनोभावों को अभिव्यक्त कर सकता है। क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, श्रवण कौशल। नोट कर लें, यदि छात्र की श्रवण इंद्रियों में दोष है तो ना तो वह भाषा सीख सकता है, ना मनोभावों को अभिव्यक्त कर सकता। ठीक है, श्रवण करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें इसका सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, श्रवण कौशल के शिक्षण के द्वारा निम्नलिखित में से किस उद्देश्य की पूर्ति की जा सकती है? वेरी गुड, छात्रों को मानसिक एवं बौद्धिक विकास करना बिल्कुल, छात्रों में भाषा व साहित्य के प्रति रुचि पैदा करना बिल्कुल, श्रुत सामग्री का सारांश ग्रहण करने की योग्यता विकसित करना बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी ऑप्शन सत्य है। उपरोक्त सभी ऑप्शन सही हैं, यानी सभी उद्देश्यों की पूर्ति की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर टेन है स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा श्रवण कौशल शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें, करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से कौन सा श्रवण कौशल शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? क्वेश्चन नंबर टेन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा। नोट कर लें, पूरी बात को ना, पूरी बात को सुनना, ना कि वक्ता के कथन के सारांश को समझना। क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है स्क्रीन पर, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है। निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण विधि श्रवण कौशल के शिक्षण में सर्वाधिक उपयोगी है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह का क्या करेक्ट आंसर होगा? प्रश्नोत्तर, सरस्वर वाचन, भाषण और सभी। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका डी, ए सभी होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर बारह, very very most important question, बोलना कौशल के विकास के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकता है। करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर बारह है स्क्रीन पर बच्चों, बारह का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सी, परस्पर वार्तालाप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अच्छा क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें। बिल्कुल एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। परस्पर बातचीत मुख्यतः, क्वेश्चन को समझ लें, सुनने और बोलने के कौशलों के विकास में सहायक है, पढ़ने लिखने में सहायक है, समय की बर्बादी है, अनुशासनहीनता को उत्पन्न करती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन आपका सही होगा, नोट कर लें। सुनने और बोलने की कौशल कौशलों के विकास में सहायक होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। मौखिक अभिव्यक्ति में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता होनी चाहिए? अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट करें। स्वाभाविकता, स्पष्टता, बोधगम्यता, ये सभी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका डी, ये सभी, यानी स्वाभाविकता, स्पष्टता, बोधगम्यता, बिल्कुल विशेषता होनी चाहिए मौखिक अभिव्यक्ति की। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, सभी स्टूडेंट करेक्ट आंसर देंगे। Very very most important question है। निम्नलिखित में से कौन सा मौखिक अभिव्यक्ति का महत्व नहीं है? रोजमर्रा के कार्यों कलापों में मुख्य मौखिक भाषा प्रयुक्त होती है। भाषा की शिक्षा मौखिक भाषा से प्रारंभ होती है। मौखिक भाषा के द्वारा नई नई जानकारियाँ मिलती हैं, भले ही वह विचारों के आदान प्रदान में सहायक नहीं हो। अशिक्षित व्यक्ति बोलचाल के द्वारा ही ज्ञान अर्जित कर सकता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सी, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने सही आंसर दिया होगा। 15 का करेक्ट आंसर होगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। बोलना कौशल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होता है? बोलने की तेज गति, शुद्ध उच्चारण, समझकर बोलना, आंखों देखा वर्णन करना। क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर होगा आपका सी। बोलना कौशल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है समझकर बोलना, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर 17, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। मौखिक अभिव्यक्ति में, क्वेश्चन को समझ लें पहले आप सभी, मौखिक अभिव्यक्ति में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 17, शुद्धता, प्रवाहमयता, श्रोताओं से काफी उच्च स्तर की भाषा का प्रयोग, अवसरानुकूल। ठीक है, कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए? क्वेश्चन को समझे पहले तो। क्वेश्चन नंबर 17 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका सी होगा, श्रोताओं से काफी उच्च स्तर की भाषा का प्रयोग नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो आप उच्च स्तर की भाषा का प्रयोग करेंगे, हो सकता है कि श्रोता आपकी बात ना समझ पाए, इसलिए कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 18 है स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, आप लोग कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपको बिल्कुल एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, कमेंट जरूर करें। निम्नलिखित में से कौन सा मौखिक भाव प्रकाशन शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? बालकों का उच्चारण शुद्ध एवं परिमार्जित हो, विषय की अनुकूलता से अधिक भाषा शैली को महत्व देना, छात्रों को व्याकरण समस्त भाषा का प्रयोग करना सिखाना, बोलने में विराम चिन्हों का ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर 18 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, नोट कर लें। विषय की अनुकूलता से अधिक भाषा शैली को महत्व देना मौखिक भाव प्रकाशन शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19 देख लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। बच्चों की पठन कुशलता का विकास करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? Question number 19 very very most important है बच्चों, यहाँ पर 19 का करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, अर्थ की अपेक्षा उच्चारणगत शुद्धता पर विशेष ध्यान देना, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर होगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर 20 है स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो बच्चों आप सभी लोग कमेंट जरूर करेंगे। ठीक है, पढ़ना कौशल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होता है? 20 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, अर्थ ग्रहण करना, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 20, पढ़ना पढ़ना कौशल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है अर्थ ग्रहण करना। Thank you.